हमारे चैनल बढ़िया खाना में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे सूजी का हल्वा सामगरी सूजी घी शक्कर पिसे हुए काजु बादम काजु बादम चारोली किश्मिश पिसी हुई हरी इलाइचे नमग दूद एक पैन गरम करेंगे पैन गरम हो चुका है इसमें हम डालेंगे 125 ग्रैम घी घी गरम होने देंगे घी गरम हो चुका है गैस की फ्लेम लो रखेंगे इसमें हम डालेंगे 125 ग्रैम बारिक रवा या सूजी सूजी को हम बुनेंगे सूजी को गोल्डन ब्राउन होने तक हम बुनेंगे सूजी को जितना स्लो गैस पे भुनेंगे उतनी वो साधिस्ट बनेंगी सूजी को लगातार चलाते रहना चाहिए वरना वह एक तरफ से जलने लगेंगी सूजी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है इसको करीब 10 मिनिट लगे इसमें हम डालेंगे काजू बादाम की पाउडर हरी इलाइची पाउडर 75 ग्राम शक्कर शक्कर आप आपके मिठे के नुसार ज्यादा कम कर सकते हैं इन सबी चीजों को हम मिलाएंगे इसमें हम डालेंगे आदा लिटर दूद थोड़ा थोड़ा करके मिलाएंगे थोड़ा थोड़ा करके मिलाने से इसमें गाठे नहीं बनेंगी देखें इसमें कोई गाठ नहीं बनी है इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच चारोली अच्छे से मिला लेंगे डपकन लगाकर हम इसे 10 मिनिट पकाएंगे इसमें एक चुटकी नमक डालेंगे मिक्स करेंगे 10 मिनिट हो चुके है डपकन निकाल कर देखेंगे हल्वा हो चुका है इसमें हम 50 ग्राम किश्मिश डालेंगे थोड़ी सी बचा कर रखेंगे मिक्स करेंगे ग्यास की फ्लेम बन कर लेंगे सूजी का हल्वा तैयार है इसकी हम प्लेटिंग करेंगे सूजी का हल्वा सुभ या शाम के नाश्टे में बना कर खा सकते है इसे प्रसात के रूप में बनाया जाता है इसे हम गार्निश करेंगे किश्मिश के साथ काजू के साथ बादाम के साथ बढ़िया सूजी का हल्वा तैयार है